मुझे दोस्तों एक नई वीडियो शुरू हो चुकी है और मेरे पीछे जो नजर आ रही है वो है गयों की फसल और गयों की फसल आजकल खेतों में बहुत ही जवर्दस हरी भरी नजर आ रही है क्योंकि उसका पकने का समय यही होता है आप देख पा रहे होंगे कि जो गया हूं की बालिया है वो बिलकुल हरी है तो जैसे इन पर आजकल बहुत तेज धूप परती है तो हूँ पक जाती है और पकने के बाद उस समय बाद में काटा जाता है कि वहलो दोस्तों नमस्कार राम राम मेरा नाम है सुबं और मैं विलाओं करता हूं केदारनाद घडि के इस खुष्चुरत से गाउं डोबा और आजकल गाउं में जो भी पेड़ पौदे हैं वो सब हरे भरे नजर आ रहे हैं जो मेरे पीछे नजर भी आ रहा होगा तो से हरे हो रहे हैं कि बहुत खुफ्चूरत लग रहे हैं दोस्तों आज मैं आपको बहुत ही छोटा वीडियो देने वाला हूं ले जा रहा हूं आपको गाउं की तरफ फिलाल रास्ते में गाउं में नजर आती है गौसालाएं जोशी प्रकार पर रहती है और कुछ गौसालाएं जहां पर बंद है क्योंकि पलायन के कारण कोई गौसालाँ पर रहने वाला नहीं तो दाओं में नजर आती है बहुत सारी गौसालाएं तो कुछ गौसालाओं पर जानवर रहने वाले हैं लेकिन कुछ गौसाले बंद पड़ी है ताले लगे हुए हैं क्योंकि पलायन के कारण उन गौसालों पर किसी के गाय जानवर रहने वाले नहीं है तो मेरे पीछे नजर आ रहा होगा आगनबाडी बहुत पुराना आगनबाडी है हमारे गाउं का और साथ में नजर आ रहा होगा नर्सिंग देटा का मंदिर जो की बहुत प्राचिन मंदिर है संभी हमें यह अए दोस्तों गाउं को वाहर करने के वाद हम पहुचने वाले सिरक का डामरी करन चल रहा है यहां पर लगाओ आए बहुत भटा कंग्रेट का जोगी पश सिरकशादी कर ने का इस सदो की इसिख पर विचाँ आ गया है और ये बठाये मैंने कि मैन गेट हमारे गाउं को जाने का अभी भी इसका निर्मान नया नया हुआ है तो बिल्कुल नियो लग नजर आ रहा होगा मैं बता दूं आपको कि सडक का डामरी करन चल रहा है आज कल और कंक्रीट बिच चुकी है और कंक्रीट के उपर हलका मिट्टी भी डाला हुआ है और उसके उपर जो रूलर होता है उसे भी चलाया जा चुका है और जिससे दबी हुई नजर आ रही होंगी कंक्रीट और मिट् ये पर नज़र आ रहा है ट्रेक्टर जो कि आजकल सड़क के कामों में लगा हुआ है और एक और कंक्रीट का धेर ये नज़र आ रहा है और ये सामने पर नज़र आ रहा होगा कि तीवाल वितेर रही है सड़क के उपर की साइट को है यहां कभी हो देखे दोस्तों यहां कंक्रीट बिची हुए है कंक्रीट पीछे भी बिची हुए थी लेकिन उसके उपर मिटी मिल आ besar AGigare अब अगय चलते हैं में मत्र सबस्कानिया और इसे गाउं में नहीं लगाया गया क्योंकि कहा गया है कि मैं पानी नहीं यहां पर लगाया गया लेकिन यहां पर भी इस सबड़ है है आपको मैं दिखाता हूँ आप महसूस करोगे तो इसका मतलब ओ भाई यह तो उट भी नहीं रहा है बिल्कुल भी यूज मैं नहीं है यह फाल्टों का खर्चा आए ना तो इस पर फानी आ रहा है और खर्चा भी बहुत करा हुआ होगा तो मतलब ऐसी जोगा पर लगाना चा कर रहा है उसके बाद इसके ऊपर से लेगा रोलर यह नजर आ रहा है जिस प्रकासिज जेस्पी ने फैले हुए कंक्रीट के ऊपर मिट्टी डाली है लगे हो तो यहां के कंक्रीट बिल्कुल बिचे हुए नहीं है तो इसके ऊपर चलेगा रोलर उसके बाद यह बिल्कुल फिट बैठ जाएंगे नीचे दब जाएंगे तो अच्छा लगने वाल है उसके बाद फिलाल तो बहुत उपर खाबर जैसा मैसूस हो रही है कंक्रीट बिचीवी है और इससे आगे बिल्कुल भी कंक्रीट बिचीवी नहीं है अब बिचाए जाएंगे यहां कंक्रीट किया हुआ यहां बॉल हर्ची तुमारी तो यहां इनकी फुटवाल कुम हुई है जिसे खुजने के लिए यहां रिके हैं इनकी स्कूल है उपर वहां से गिरी है फुटवाल इस फुटवाल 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 गुम हुई और खुजनी है उसे तो खुजते हैं रहे ने रहे ना फुटवाल खुजन एक उसक्ता तक जा और कुछन यहां कि जा मुलत में लिया ड़कार अप्रेश पाल गुम हुई थी तो यहां मिल गई ए देखो यहां मिल गई आप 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 तो यह बाल कब हुई थे गुम आज वह थे और दोस्तों हमने इनकी बाल खुज दिया है जो कि हमारे लिए बहुत बड़ी उपलब्दी है जो कितना खुस्व आप डूह मिल गई हैं और यह फॉप जादा खुस है तो अब मुझे क्या मिलेगा मैं आपकी बॉल खोजी क्या मिलेगा मिरको बाइच दूना इस बदारी मिलेगा तुम्हें तो बदारी मिलेगी मैडम से कशी कि अ